कि आपके सब्सक्राइब करते हैं तो यह जो पहले को पिया जो आज हम देखेंगे और इनके अभी तक एथेक्स में जितने भी मतलब आज था कि थी हास में 2013 से एथेक्स का पर इंक्लूड हो है तो जितने भी लोगों ने दिया है सबसे हाइस मांक से नहीं के रहे हैं करेक्ली तो उसमें बहुत बड़ा कॉंट्रिबूशन रहा होगा के सब्सक्राइब क्योंकि है इसमें बहुत अच्छा स्कॉर करें मेरे इतना स्कॉर आई नहीं सकता चाहिए तो वहीं हम देखेंगे एक बात और के सब्सक्राइब बतल गया हाला कि जब इन्होंने पेपर द सब्सक्राइब तो ठीक है अगर वही वाली बात है कि अगर आप पीवाई क्यूश करके जाता है तो वह करता है अगर हम इसाब लगाएं तो 2013 से भी अगर देखें 21 तक टोटल कितनी के सब्सक्राइब की तो इसलिए पीवाई की इंपॉर्टेंस है खेर उससे पहले जो इस सेचन का एंदभी ठीक है कि सथोसेन हैं कैसे कि अपूर्च करना हुता है कि यह स्कूर्फ करते हैं उसको करतें तो इससे पहले बाड़ पढ़्यशन के सब्सक्राइब कर सकें अपने यह इंकρέ होती कि यृतिक्क तो आई आप पढ़ने होती यह हैश्हत ना मिले एब फिर मेक्सिरम दो बार पढ़ने का वक्त मिले आपको तो ठीक है देखते हैं फोकस से इर है यह बिन वाइट स्प्रेश जिदिश्टेश्ट इश बोग फिर एंगेंस एक्सेंदिंग रिजरेशंस in education institutions and government jobs for a certain section of the society you have been appointed as chairman of a high level committee constituted by the government to examine the matter and make recommendations so far the committee has found no compelling reasons to extend reservation to this section while the report of the committee while the report of the committee is pending finalization you get an impression through the media that the government is inclined to accept the demand for extending the reservation regardless of the findings of your committee some members of the committee are also inclined to support the government stand discuss the dilemma if any that you face in this situation what course of action would you take give reasons for the same also discuss the ethical issues involved with the policy of affirmative action in India okay now you should understand the you are the chairman of a high level committee constituted by the government to examine the matter and make recommendations okay this statement may you can help you can help you इसा है बोबी बता दिया गया निजबेन गटी होगी तर्कवी तो आफ़ी इक रीक्कमेंदेशंगar जो आपको काम करना कि यह यह तोव मेक्नेशंग इसका किन होता है वहां में होता है क्या होता है और उसमने कम बनना है यह सब आइस शी militar वह थे नहीं है इसके बाद कुछ-kąच्यू सैंसिंग और नीछ यह एक यह चीज आ गई कि ठीक आपको कोई भी उब्जेक्टिव क्राइटिरिया और प्याप्जेक्टिव रिजन नहीं मिला है कि आप रिजर्वेशन को बठाएं अगली दिक्कति यह आ गई कि ठीक है गवर्मेंट की जो मतलब इंक्लिडेशन है वो यह है कि रिजर्वेशन आगे दिया जाए जिस यहां पर आपको अगें यह चीज एक्सेप्ट नहीं करनी है सिर्फ कि गवर्मेंट इसलिए करना चाहिए कि हाँ ठीक है उनको पॉलिटिकल गेंज चाहिए माइट नौट भी है ना माइट देर माइट विसम अधर रिजन से दो नौट नौ अबाट इट यह नहीं कि ए चीज सम्मेंबर्स अपना स्टेंट हो सकता है ठीक है आप तीन कोशिंस पूछे गए आपसे डायलेमा करेक्ट कोई डायलेमा है कि आपके सामने क्या कोर्स उफ अश्चिन लेंगे आप उसके डिजन्स बीदेना जस्टिफिकिशन जिसको बोलते सिस्पार इस वहन थे मोस्ट इंपरन पारिंगे इस्टीज चूज कर रहे हैं वो आप क्यो चूज कर रहे हैं ऩूच बहाइंड युड इश्वेशन इंडिया आप थिस अटीज तीक अट जिए प्रिश्ट इसका अंसर कैसे तिया है तो इन्टो देखेंटेंट लिए तो इन्टेखेंटेंटे सबसे पहले सबसे पहली बात यहां पर अफर्मेटिव एक्षिन का मुद्दा चल रहा था इंट्रेश इंडिया में ही क्यों तो यह इसलिए ताकि इस्तोरिकल इंजस्टिस को एड्रेस किया जा सके और इक्विटेबल और बना जा सके सोसाइटी को प्लस दे कॉंसिटुटुशन आर्टिकल सेट सब्सक्राइब इस इस प्रफिश इस की नॉलिज इन तो में इसके सकते हैं ऐसे सकते हैं एक फिर लग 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 इंट्रॉक्शन हो सकते हैं फिर इस टेकोल्डर नहीं पूचे गया थे बटगें चेज़विए इस टेकोल्ड कौन-कौन से हैं था हाइए लेवल कमीटी एना उसमें आप तो ही है एज अहेड अधर मेंबर्स भी हैं फिर मीडिया क्योंकि वह मतलब बाते सामने लेकर आ रहा है तो ऐसा हो सकता है से क्यों स्क्रियेट हो इस इस वेरी एक्जॉस्टिव इस टेकोल्ड रसके लिस्ट यह देखे गी करें ट्रेक्ली मेंचेंड नहीं था बड़ डेफिनेट से बात है कि आप इस देखेंगे जब भी पॉलिशे रिक्रमेंडेशन देंगे कि इनको जरूरत है कि नहीं है और इनको उसका इस पर क्या एफेक्ट पड़ेगा बाकी सेक्षिंस पर अब सबसे पहला को जो कुशन था उसका आंसर देख लेता है तो फर्सक्रिशन वोस एथिकल डाइलेमा कि आपके सामनें को एथिकल डाइलेमा है क्या जिन्स दा कवर्मेंट इस इंग्लाइन टो अंडर्टेक पॉपिलिस मेजर ऑके ठीक है और फिर एक अप्जेक्टिव एसेस्मेंट यह एक एथिकल डाइलेमा हो गया ठीक है क्योंकि पॉलिटिकल ड्यू के सार्थ जाना क्यों क्यों क्योंकि ठीक है वही जो हम बात करते है एक पॉलिटिकल व्यू के साथ जाएं या फिर एक अप्जेक्टिव एसेस्मेंट थे ओल्सों क्योंकि ठीक है आप अगर दे लिए नोटेस अरडी चल रहे है यह जो लोग यह कर रहे थे जो लोग मतलब इसके फिर ओफ बैकलेशन अगीन इसके साथ आप सबसेंट मतलब आगे भी जोड़ सकते हैं पिर ओफ बैकलेशन प्रड़ वाइलेंस अगर आप यह नेगेटिव चीज दे दे नेगेटिव प्रपोजल दे दे फिर एक्जाया है जैसे कुछ लोग मतलब ऐसे आज भी आज यह जाया था कि हम तिंकर सब्सक्राइब और कुछ फिलोसफीस डाल सकते हैं कि आप कर सकते हैं जैसे नोंने बताया कि हाँ जैसे यह बता चला कि ठीक है यह वह नहीं मिलेगा रिजर्वेशन नहीं मिलेगा तो अगी ठीटेश this is okay then you can definitely do it these cities there is also an internal divide amongst the members that might create a biased report okay this this is also a dilemma Florida A part of question is its about the 곁 अगर आप करना चाते हैं तो वैसे भिज़सके भी कर सकते हैं कि ठीक है यह इसमें पहला डाइलमा उसकी हैडिंग बना के और फिर उसके नीचे कुछ लिखतीे दूसरा है उसके नीचे कुछ दीस्ता इसके नीचे कुछ एसके हैं तो सबसे सिंपल सब्सक्राइब कोर्स अक्षिण बता दिया गया है इक दम क्लियर कट कोर्स ऑफेक्षिन बता गया है कोई भी वेगनेस नहीं है कोर्स अफेक्षिन में इस इस वेरी इंपॉर्टेंट कि आपके पास decision-making दिखनी चाहिए इस वेरी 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 इंपॉर्टेंट तो सिदर सिदर बताएंगे कि क्या होगा एक और इंपार्शियल ओनेस्ट अब्जेक्टिव अनलेस्ट इस यही दिखाई गई इसको क्या बोलते हैं नॉट्रालिटी वगएरा कुछ-कुछ नॉनिमिटी नॉट्रालिटी वह सब तो यह हो गया आपका इसको आगे फर्द कैसे आप एथिकल करना है उनको भी सॉल्व करना है तो कैसे करोगे सब्सक्राइब एक रोबस बेस्लाइन सर्वे किया जाएगा यह देखे अगें यह अब्जिक्टिव क्रैटिरिया मेरा कहां से आ रहा है यह भी बताया कॉंसिट्यूशन ने प्रेस्क्राइब किया अंडर आर्टिकल 15 16 17 वेगरा 17 16 वेगरा जो भी ओके तो शोशल एजुकेशन एकॉनमिक कंडिशन जो की कॉंसिट्रेशन ने प्रेस्क्राइब किया है रिजर्वेशन के लिए मैं उनके बैसिस पे एक सर्वे कराऊंगी कराऊंगा एंड फैंड एलिजिबिलिटी पैरमिटर्स देटर फुल्फिल्ट और नॉट आर्ज मै कि प्रॉपर्ली दॉक्युमेंट इन बेज उन थे सब्सक्राइब कर दिया जाएगा नहीं मिले तो हम ठीक है ऐसे बोल देंगे कि हमें नहीं मिले हम डिस्वेवर कर देंगे इफ आस्ट बाइमीडिया परसेंस आइड एडियर तो माइड रूल बुक एंड कंड़क रूल तो मेंटें इंटेगरेट इप्रॉट इस यह जो मीडिया में चीज लीक हो रही थी हाव दू एड्ड्रेस दाइलमा जो कुवर्मेंट वाला एडिकल डायलमा था वो बीड्र रूल्स था सर्विस कंड़क रूल्स और इंटेगरेटिव प्रोसेस में बना के रखोंगा जब तक गवर्मेंट अपना फाइनल स्ट अनूंस नहीं कर देती इस इस नोट माय वर्क है न यह मेरा काम कितना था मेरा काम सिरफ यह था तो मेक्रेमेंडेशन सुद झाल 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 अलो इवास चली गई ठीक है यह बीच में बीच में वो भी आया था कि रिकोर्डिंग रुप गई है इसे वाले पॉइंटर क्लियर हो गया था कि ठीक है मैं बता रहा था कि हाँ जो आई-स कंड़क्टर रूल्स है और जो रूल कोख है उसके हिसाब से प्रोसेस की इंटेगरेट है वो मेंटेंड रहेगी और मेरा काम सिर्फ इतना है कि मैं गवर्मेंट को कि मीडिया को फीड दूं तो एक्जाम होल में ऐसा पॉइंट आना और लिखना विल टेफिनिटली फैचमाक से बहुत अच्छा और बहुत ही इच्छा बहुत मतलब और पैस्पॉइंट है और आपने देखा कि किस तरह कि से तीनों एथिकल डायलमास को भी एड्रेस किया है करेक्ट आगे बढ़ता है फिर लास्ट है जो सिंपल कोशन पूछा गया था एथिकल इसूस इंट रिजर्वेशन रिजीम उफ इंडिया तो इसमें देखे रोंने दोनों कोशन से अट्रिस कि पहले अपना स्टैंड भी बताया और सेकेंड पूछा गया था कि रिजन्स पहला इंक्लूज़न एरस वेर्ड़वन एंड एडवांस जो एडवांस लाज अगरी फार्मर से वह भी इंक्लूज़ हो जा रहे हैं तो यह पहला क्या दिखाता है इंक्लूज़न एरर से उसको लोग ब्रीज कर लेता है इंक्लूज़न एर्वा था एक्स्क्लूज़न एरर आज सड़ी हाइलेटेट उनली एट परसेंट उफ दे स्केट्यूल ट्राइड पॉपलिशन हुइस नीडिकेट इंप्रेमेंटेट एजुकेशनल उपोर्चुनिटीज इपूरा जीए से कोट कर दिया राइट इस इस अब यहां पर क्या हो गया आपने अंसर को आपने जो भी पॉइंट दिया था अपने एक्स्ट्वूजन एरका पॉइंट दिया तो इसको आपने प्रूफ कर दिया है तो पर एक थीक यह वाली बात बिल्कुछ सही है पर एप्सेंस ओफ क्रीमिलेर्टेरिया अन्सी नागर सब्सक्राइब थे लग रहा है इसमें कोई ऐसा इसवाहिए लग रहा है इसको थोड़ा से एक्षेंट करके एतिकल बना सकते थे प्रेज़न वेकंड पॉच्ट पॉस्ट्टी इन पॉस्टी प्रमोशन दूटेट के टेक्टिक्ट अपॉच्टिक देटर कलेक्शन 10 यह एक पर शोशल जस्तिस यह फिर दस देलेंग इंग्रोफ फफ नेशन ऐसे कुछ करके इसको बनाया दाता था थोड़ा सागे फिर कोई वैल्यू जो ऐसे को भी वैल्यू जो आपको लग रहा है कि हां ठीक है भी ब्रीज हो रही है यह पिर फटीक है था चलेगा नोश पिर प्रिजर्व सब्सक्राइशन दूब्रीच फिफ्टी परसंट कोट फिजर्वेशन कंप्रमाइश तो में रिट्रोकरेश यह बिल्कुल अभी 60 परसंट जिला गया है रेसेंट्ली इंट्रूइस एकॉनमी क्राइटरिया जैनल सिंकेस इंक्रूट्स 98 परसंट परसंट तो यह 10 के 10 पॉइंट इन्होंने दे दिए 10 पॉइंट्स दे दिये हैं हाथ से इत कितने मांक्स का होगा वह यह वाला पॉश्चन छेंका करेक्ट दस पॉइंट आ गया है तो मिली जाएंगे नुबर राइट यहां पर कोई एक सिंगल वो नहीं था और यह आ गया था तो इसते शायद आखिर में लेगने तो यह कंक्लूजन भी दिया जा सकता था यहां कि ठीक है हां किस तरीके से मारे रिजर्विशन पॉलिशियों को में रिविसिट करने की जरूरत है और जो कॉंस्टिविशन मेकर्स का एक्ट्वल विजन था उसको रिइंफोर्स करने की जर है ऐसे करें किसी को इस वाले में कुछ भी डाउट अधिंग जैसे यहां पर लास्ट में वह बोल रहा है कि अथिकल इसूस बताईये तो आपने जैसे एक पॉंट में बताया भी था कि वह वेक्रिंट वाले पे की जी जैसे बट मुझे ऐसा लगा कि पूरा ही जी जैसे उस पहले इंक्रूशन एर्रस वोला कि फॉंट सॉक्युमेंट बोला एक्स्लूशन एर बोला आइश्ट था इंटायरली इड वसे जी जी जैस तो नहीं होगा ना फिर मतले बिए अपने आप में सी इड़िज इस इड़िज फेलिए और हाय उसी एड़िए अर्ट इडिए अर अगर रिवर्स इसकूमिनिशन हो रहे तो यह फाइदा मिल लगों को था है नहीं पोच रहा है तो फिस वैब अथिकल एंगल इंगल इंसेव्ट जए तरिक्राइब अगर एक पॉइंट में इस तरह किसे लिखेंगे कि हादा उसमें वैलिव का उन सी प्रीच होगे इसलिए में कहीं कहीं जा पको बहुत लगज़ आप इस और से समय जाए क्योंकि हारी उसमें वो वेल्य और ट्राय कर देखेंगा गवार ट्राय करके देखेंगा किने 10 पॉइंट को इस तरीके से अपने पॉइंट बना के या चैसे इनको एक मतवएधिकल दिखा सकते हैं इस ट्राइट ओन यूरू ओन ये खाल इस्ट में ये घाल के कॉर्स आठैवावा इसमें जो कॉर्स ऐठावर देने केbec efficECT, के इन्होर देने के बाद कि ये एंग़े डिन हम करेक्ड, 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 लास्टेम इन की You हम और ती इनका जो तो इस आंसर को start करने का तरीका है कि my course of action is जिसमें इनोंने values दिये ये तो बहुत अच्छा है पर अगर justification ना मांगा जाए तब ठीक है अगर justification मांगा गया तो तो एक point ये बन सकता है उसमें बिल्कुल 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 इस बन फिस जिस्टिफिकेशन वाला पॉइंट पाकी हां उसमें मतलब स्पेसिफिकल लिए लग से बोला गया तो आने चाहिए थे इस इस टेप्स जोड़ा एक्शन ले रहे तो क्यों ले रहे हैं वह थोड़ा कम आया है वह आना चाहिए था यह थोड़ा बहुत इंपॉचा गया तो भी कोस अफ्रक्षान के बाद जस्टिफिकेशन बहुत इंपॉड़ाइट है इसके लावा पॉइंट आने चाहिए थे तो आप खुछ से जिस्टिफाइब करके देखेगा कि यह कुछ सही है तो इसमें आपको दिख जाएगा फिर जो आप यह वाले पॉइंट यह वाले जो नीचे हम पॉइंट देख रहे थे करके को जिस्टिफिकेशन के पॉइंट जिसमें आने चाहिए तो इसमें पॉइंट में और एथिकल डायलमा इससे सौल हो रहे हैं कौन कौन से सौल हो रहे हैं कि सब्सक्राइब वह आ जाता है तो अलब इस नीच उप्रफ शुट शुट है बीन एर ओके ठीक है तो सबसे पहले आपकी दो क्वारिटीज बताए गई आप पॉनेस्ट है रिस्पोंसिबल है और और को सब्सक्राइब करेंगे पहली चीज यह है कि अगर आपको एफेक्टिवर पावरफुल भी रहना है अगर आपको लाना है लोगों की सिंदकी में तो भी आपको लोयल रहना पड़ेगा उनको जो पावर में जिसे वह वाली बात कहते हैं उसमें यहां ठीक है मैं बात करूंगा इंसे तो इस बिकोज दोस वह वार इन पार देखें चीज और पॉजिशन सेंड रहें तो अगर आप देखेंगे तो अगीकत है भी यह चीजी चल रहे हैं उसके साब से यह चीज़े आपने अपने अब्सक्राइब करिये है एक्जमाइंदा बाओ स्टेट्मेंट्स विद लग रहे होंगी तिनों स्टेत्मेंट्स है को मैंरेटशों दे मेरेट्टंट्स नों बताने ठीक है कि ओके ने त्य।क्ट्राइब आ उनके मैलेट्स डिमरेट्स अपको बतानें सिंपलरी इंत्रों सब्रस्ट को बढ़ारिknowक्षल को क्लिक efficiency, power and an impactful work in public, okay, तो introduction में इन्होंने जो case है, जो case है, उसको address किया है, case study का जो actual case है, the crux of the case, उसको address किया है, कि हाँ, यहां पर बताना चाहरा है कि अगर आपको efficiency, आपको power, आपको impactful work करना है, अगर यह तिनों चीज़े करनी है, तो loyalty की जो value है, वो supreme है, है, you have to be loyal to those who are in power, the fact that loyalty to those who are in power is a supreme virtue, यह चीज़ इंट्रडक्शन में आ गई, अब ठीक है के करके देख लेते हैं, ओके पहले वाले के चल रहे हैं, तो merit क्या है इसका, कि आप loyal रहे हैं, पहला है emphasis on emphasizes on the value of loyalty of teacher of permanent executive, towards a temporary executive, यह ठीक है, यह merit इसका यह बता रहे है, पहला, पहला merit यह बताया गया है, कि हाँ ठीक है, जो loyalty है, of the permanent executive towards a temporary executive, उसकी value को uphold करता है, उसकी value को emphasize करता है, this is the first merit, demerit का है, blind idea, पहले merit है देख लेते हैं, this will ensure smooth coordination and implementation of the policies without the internal factions, बिल्कुल सभी बात है, और उपर से नीचे तक policy making से लेके policy implementation तक, जो way of thinking और way of implementing है, वो सेम रहेगा, कोई आपस में भेदबाब नहीं होगा, it will ensure, भेदबाब क्या बोलेंगे, right word, differences नहीं होगे, it will ensure a smooth career transition without the political pressure and divergence of interest, बिल्कुल सिरफ देश के लिए थोड़ी अच्छा है, वो मेरे लिए भी अच्छा है, कि मेरे जो career है, वो smoothly चलता रहेगा, बॉंडा बॉंडा नहीं जाना पड़ेगा, without the political pressure and divergence of the interests, ओके, अब इसके demerits क्या है, blind adherence to loyalty is dangerous, correct, अगर आप blind adherence करते हैं, सिरफ, मतलब, you are loyal without questioning, you are loyal without taking into consideration other factors, constitution क्या कह रहा है, बागे low क्या कह रहा है, आपका conscience क्या कह रहा है, इन सब चीजों को देखे बिना अगर आप सिरफ loyally हो रहे हैं, तो यह dangerous है, this is a t-merit, civil servant is supposed to give neutral advice, such as, negating farm loan waiver, although it seems a lucrative option, जो उपर वाली case study थी लगबग वाली बात है कि ठीक है, even if the government wants you to do in a particular way, you should not do it, you should be neutral in your approach, and morally unethical means can never be justified in the name of loyalty बिलकुल, this is the crux, यह क्रक्स है, this is the ultimate reason or the ultimate demerit, कि आप unethical actions को किसी भी तरीकिती जिस्टिफाई नहीं कर सकते, चाहिए प्लोयल्टी, efficiency, power, impact, किसी भी नाम पे, you cannot justify unethical means, means are always greater than the ends, यह चीज यहाँ पे अफोल्ड की गई है, और मतलब दिमेरिट में यह चीज खराब हो जाएगी, the ends will be given more important, यह ना, एंड यह ना, कि impact create कर रहा है, but if that impact is not coming through the right means, it will not serve a good purpose in the long run, example, hiding the date of public interest, constitutional violence, communal death, etc., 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 ओके, अभी देखे, यह इसके आगे है, यह ना, impact on the lives of people can be created while being politically neutral, example, Ashok Himka और Mr. Saghayam, ओके, तो impact आप तब भी create कर सकते हैं, अगर आप politically neutral रहते हैं, तो, अलगी थीक है, थोड़ा सा question mark है इसमें, बट थीक है, for the sake of writing, you definitely need to write this, by being politically neutral, by taking your moral ground, by doing your duty to the best of your abilities and objectively, even then, you can create the impact on the lives of a lot of people, थीक है, second, second, क्या था, following ethical means may not be practical and effective at all times, practical and effective at all times, थीक है, तो, merit क्या है, शीज का, कि अगर आप अनेथिकल, मतलब, ethical means ना फोलो करें, तो इसका मेरिट क्या है, teleological approach of utilitarians found consonants with the justification of the end, so what means, correct, जो हम भी बात करी रहे थे, and so what means justify, जाएगा यहां पे teleological approach, the loss will be end, example, killing of mafias or criminals to control the urgent public disorder issue without the due procedure of arrest and investigation, फ्लीज ना प्लीज ना इस दाउन, अप्लीज ना इस दाउन, जो लोग आज में से पूच भी रहे थे कि आप एक्जांपल्स कर सकते हैं कि अब बिल्कुल एक सकते हैं के सामने नहीं है तो विदाउड दू प्रॉसेजर और प्रॉसेस है इसको स्किप करके आप इंस्ट इंस्ट इस टेलिवरी कर रहे है गाड़ी अलट जा रही है और के मेरित हैं एक एक लिए छी के और दिमेरिट कया इस गांधी जी सेट एर रोंग मीन अडूप्ट इप्टी डिवाइट इस नेवर ट्रॉली गरेक्ट आपक्ट इंस पोकुस उन यूर उनेंज आखिशन यूर एक्श्यों इस फोकुसिंग वाइड टी इंस इस इस्टिं कि आप अगर गलत मीन्स ले रहे हैं तो एक नएक दिन आपको दिखेगा कि वह आपको बैक बैक्लेश आ जाएगा उसको बैक्फायर कर जाएगा सपोस्कर एक इस दिन क्रिमिनल की जगा को इनसेंट इनसान हाथ चड़ गया तो अगर इस सिस्टम से जाता तो प्रूब हो जा प्रूब इस दिन आपको थोड़े थोड़े देर में ये दिखाना एक्जामिनर को कि आप मॉरली कॉंपर में नहीं हो रहे हैं आप एथिकल जरह सा भी कॉंपरमाइजिक नहीं हो रहे हैं ट्रस्ट मीजिस स्पीड से के सड़ीज पढ़नी और लिखनी पढ़ती हैं डूइ लेकिन आप यह चीज़े अगर नहीं लिख पा रहे हैं जो एक स्टार है ना एक जो वह अलग से दिखता है आपकी कॉपीज में वह नहीं दिख पाएगा और प्रपरपॉस इस है न जो उपर बोला गया था कॉशिशन में से जिए अगेन उस्ट पर प्रटिकलर कीवर्ड पर बींग प्रेक्टिकल और एफ्लेक्टिव अथिकल मॉरालिटी चांट बेमेड फ्लेक्सिबल यू थैन नाट कॉम्प्रमाइज भी देशन मॉरालिटी चाहिए अपको कोई भी अगजेक्टिव फिर अचीव करना हो हाउसॉएवर दायर नीट सीम्स चाहिए अपको कुछ भी लग रहा हो सब्सक्राइब करप्शन को कि वह सब्सक्राइब करता है जो उसको फास चलाता है लेकिन इसके मेरिट्टी मेरिट्स क्या है ओल्डवा वीड सचेस्क्राप्शन के नेवर भी पॉजिटिव आए शांदार येट इट सीम्स एट पिटी ब्राइब कैने इस परेट देलिवरी थू लेवल्स उफ रेट टेपिसम एग्जांपल पेंजन शर्टिपकर दोट परतऊंगों को यह सकुंच्छ आए ऐफ डी सब्सक्राइब को विख एड टाएपल सब्सक्राइब करप्शन तो यह एक मेरिट हो गया इसका वेरी नाइस लाइन तो बिगन वेट क्या है सुप्रीम कोर्ट है सब्सक्राइब करप्शन इस रोटिंग थे लाइफ इन ब्रेट इस नेशन थे स्कैंप सब्सक्राइब कर रहे हैं कि बात कर रहे हैं कि क्योंकि क्रप्शन इन एनी फॉर्म एट एनी लेवल नीट्स टू टू प्रूली में का अनेशन ग्रेट जैपनीस कल्चरीजन यह देखे के सब्सक्राइब करेंगे तो वेल्यूस दिख जाएंगे आपको आपको बेस्पेक्टिस दिख गए आपको वह क परीज दिख गए ना डियोंको लॉजिकल एप्रोच एलो लॉजिकल एप्रोच जैपनीस कल्चर इसन आउपनर एशन एग्जांपल गवर्मेंट ऑफिंटेश ब्रेंगिंगिंग वेरियस लोग सुदिल विद पॉलिटिकल एकॉनमिक एंड इस तरीके से गरके अपने बत इस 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 टेंड एक शीज़ इस तेकिंग इवन आफ़र गिए इंडेट्टी मेरिट्स इन इन फिरकर प्रूशिय इन डगोज नेक्स लाइन लेकिन उसके बाद मेरा कंप्लूजन यह है लेकिन किसे का कुछ इसमें डाउट कुछ बताने इसके बारे में सब्सक्राइब करके अधिकल डामेंशन डाल सकते हैं क्या लाइक जोन डाल सकते हैं कि परीजेंट्ली टू नेशनल लेशनल लेशन परसंवार इंटेरल मेंबर्स फिर टीम बेंगे संपमेंशन टॉक्शोर विच वर परसीवड इस विग्रोश लिविस और जैने के रिसे कुंचा से कि अ कुंट व सब्सक्राइब क दे ए लाइजओ रस्टेस्ट कर देंडेम बिस प्टेम मघटनेंटर्स प्राइब करा सब्सक्राइब कॉड्रिपर इंकृ इने अजितिथर व्युन स्मेंटर्रा बैक कि रओधarna जाफिक बॉर्णत्टम ट्रॉटस इस ऐस are the reasons that some prominent public figures make such misogynistic comments and even get away without any consequences as a person in charge to inquire the conduct what factors would you consider to examine it and what punishment if any would you prescribe in this specific case okay in questions now the point is if you understand this particular question if you understand whatever you stand up do you think public figures have an additional responsibility in so far as a spicing their views of matters of public importance is concerned obviously you can say responsibility but the point is what is the point is that you can see that you can see that if you can see that you can see that you can see that you can be a political imperative पिर अगर दिए प्रमेन पॉबिक फिकर्स में शुच निस्तिक कोमेंट इवन गेट विदाओ नी कॉंसेक्वेंच क्या रीजन है इसका और लास्ट में अगर आपको उनको कंड़क्ट को देखना हूं चार्श विंपर इंट इस स्पेसिफिक केस में ओके चले देखें ओके इंट्रो फ्रीडम ओफ एक्सपेशन अंडर आर्टिकल नाइंटीन इसलफ दसंट कि वह फ्री लीवे तो डी फेम और पास एनी ग्रोस्ट इन अप्रोप्रियेट स्टेप्मेंट्स रेस्टिक्शन इन नेम अफ पब्लिक ओडर डिसेंस इन मॉरालिटी आर प्लीस ठीक और दो कि अगेंट ग्रोव में अगेंट रिष्यूस कॉंस्टिटुशन फिर स्टेकोल्डर वादर स्टेकोल्डर सुआउड इंवाल टाउक शोटीम लाज़र पॉब्लिक इंक्वाइर एंड नी कि मैं पॉट्स परसंट पब्लिक फिगर जो दो हैं वो और मीडिया इस अ मेरा देखते हैं क्या पब्लीक फिकर के एक साथ स्कूड़ीटी हो नी जाहिए वो देखते हैं वह देएख्टा पूडर रोल model figure which can sometimes be called as Godman syndrome in our culture yes they constitute a huge responsibility to the following reasons right dilute करने का कोशिशिस नहीं की गई है सिदर सिदे स्टेंड लिए गई कि हाँ एक हुज रिस्पॉंसिबिलिटी बनती है influence on such a large section of population example Bollywood South Lake है ना सबसे पहला क्या large section पे आपका influence है यह आपके रीच जह हो बहुत बड़ी है पीपल लुकाप टु थेंगे लीफ डंडर हेले में देरेख़् लिएग लाइब गए थीजिट्टेंड पान थौजण्ख भीडिम्स विधर मोटिवेतिंग इस्पीशें विचेज विचेशेंड बेहराशींच प्रेडर मोधी जे पिनारायन नेहरू कांदी प्रड़ा पीछे एंपर अपर फॉसंट्व द्रीम्स विद देर मोटिवेटिवेटिंग स्पीचिस एंवर्ट टॉक्टर कलाम इंपाइट हुंड़्डेट्स फुट्र आप साइंटिफिक स्पेसे एक्सप्सक्राइश इस प् इस प्रेजन नहीं है तो वही हो गया कि ठीक है रीच है अग्याजन सब्डीम्स तक पोच रहे हैं अंडेट्स सुडेंस को कर रहे हैं यह इस दिस वल कमसें दर रीच इनकी रीच इसके अलावा भी चीज़ें कर सकते हैं एक सकते हैं थोड़ा इसी को बेटर फ्रेम करके ल इंडिसेंटेंट फॉल्च इर्वर्टीजमेंट्स उफ प्रोडट्स मेकिंगें एथिकल ओनर संद सेब्रेटी प्रोमोर्ट ऑथेंटिक रिस्पॉंसिबल यूस कंजुमर प्रोटेक्शन एक वो क्या ना वो क्या टाम होती है जो एर्वर्टीजमेंट के टम में एक एथि होनी चाहिए बताइए आप लोग चलिए क्यों ऐसा होना चाहिए कि एडिशन रिस्पॉंसिबलिटीज होनी चाहिए किसी पुब्लिक फिगर के ऊपर पहली बात तो के चलिए रीज अच्छी होती है क्योंकि उनकी साधर लोगों तक पहुँच सकते हैं दूसरा चलिए अधिशन रिस्पॉंसिबलिटी ठीक है उनके विव्यू नेगेटिवली इंपक्त कर सकते हैं उनकी फॉलोवर्स को ठीक है कि अगर वो किसी इसी जिसे मिसोजिनिस्टिक कमेंट दिया कोई तो बहुत सारे जो फॉलोवर्स हैं उनके वह यह पर्टिकलर व्यू बना सकते है तो इसको बहुत विस्ट कि हांड यह चैप जो ऊपर दिया था है इनोने यह आप यह चैप बहुएवियर है इसको इसको थ्लड़ा ठीक नहीं जा सकते है इसको एक पॉइंट के तरह दे सकते हैं कि दे शेप बिहेवियर कि ओफ लॉट ऑफ फीपल कि ओके फिर एक वह आता है विद ग्रेट पावर कम ग्रेट रिस्पॉंसिबिलिटी तो यह रिस्पॉंसिबल हैं कि वह उसी इसको सही रखे कि ओके इमोशनल कनेक्शन के ओस तो आपको स्पेसिफिक आर्गुमेंट्स के रूप में देना चाहिए यहां पर यह रीजन होंगे ओके फिर सब्सक्राइब कमेंटेट मिस और जिनिस्टिक क्या कुशन था दूस्ता अधार वह अधार अधार प्रमिन पॉब्लिक फिगर्स में शुर्जिनिस्टिक कॉमें रिजन स्क्राइब तरुक्षण क्या है ऐसे प्रिज्टिक कॉमिटर अधार डिजिंट कॉल्ड प्रमिन प्रमिंटी साही बात है लाइक अग्स टॉहीं क्लास कोर्पूरेट लुए इस्पटीज तो रग दें मौत इस ऑफ लिगल श्स्टिक ग्रेंट रिज्ट रिज्टिक और लुट इंट्रेट एफुड्हां अधा स्ट्रीम हाववर वी कांट निगलेक्ट देगर सचेज ओकी गुट गुट इनफ इठीक उसका पॉजिट भी दिखा दिया कैसा नहीं है कि सिर्फ गलती चल रहे हैं हाववर वी कांट निगलेक्ट देगर सब्सक्राइब गांगुली वो डिवोटेट देर लाइफ तैम बैलेंसिंग गुट वरक एंड सोशल प्रेस्टीज वार इन इंस्पिरेशन एवन फोर जनेरेशन स्टू कम सबारत है ठीक है फिर इनक बॉलीवूड और प्रिकेट दो जगना पब्लिक फिगर्स दिखते हैं ओके वोटाथ दीजन सेट सम्प्रोमिनेंट पब्लिक फिगर्स मेंग सब्सक्राइब विद विदाओट एनी कॉंसेटेंसिस तो इसके लीगल और अलग अलग चीज़ें हमने देख ली क्या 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 रीजन है वाइड दू दे मिक सचार कमेंट एंड हाओ दू दे गेट अवे इसकते हैं कोई पॉइंट वाइड दू देमेक्स कॉमेंट्स इंचे उसी सिंपल सी बात यह ना कि कोई भी इंसान है वो क्या रिफ़लेक्ट करता है वह सुसाइटे को रिफरेक्ट करता है तो एक तो यही चीज हो गई कि वह सोसाइटी से उठा के लाए उसव चीज़ों को इसलिए वो सबसाइटी में नहीं चल रही है तो सबस्क्राइब करते हैं तो यह चीज़ नहीं रही है प्रिवलेंटिन है अच्छा आपने बोल दिया था कि उबर सॉरी ग्रेनी मेरे धियान जरुड़ी पीपर एक विद लीगल में जिस फिलिंग इंडिया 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 इस व्यूंड आप अप्ट्रेश्ट ग्रेंट ग्रेंट आप टिर्टॉ ऑगे एग थीग है करप क्या क्या करॉपिट कोगिनिशन गरिव आप टिड्याइशन कस्तूमरी मORALITY था लैक अप्सोशल प्रेशर केंसरे चफ्रमेंक as an in charge I would consider the following factors the factors nature and reach of the show impact it has on population today's context social media is vital in this context a mere slip of tongue or genuine intention to cause harm the action taken by the person in the talk show authorities thereafter these factors we will see what the reach is that show what nature is it कितना इंपेक्ट करेगा वोपुलेशन को अगें वही रीच वाला पॉइंट लगभग रीच और इंपेक्ट नो ठीक है हाँ दो अलगले चीजे हो सकते हैं अम्यर स्लिप अफ टंग और जनुवीन इंटेंशन तो कोज आम अरट करेंग पर आपर जार्ट लग्डश स्थू एर अट करफ टाहर मैंशन ओः मिशन नार्ट करेंगार फिर्सмен देडिवरू को समय को सब्सूर अजय को को सिर्दाल नहीं ते लिचार मेंशन नहीं अरीच भीक्ट टेर पाइंट बूलीटिवर्स अपालिवरें पालिवर् the high-end approach a temporary ban on the sports part is a temporary ban on the sports participation would also set an example अर्यार तो बड़ा कम दिया है इन्होंने पनिश्मेंट भी पूची गए थी पनिश्मेंट भी पूची गए थी पनिश्मेंट बस इतने ही बोला इसे बताइए आप लोग इसी का अंसर तीचे शायर स्पेस नहीं बचाता है इनके पर सब्सक्राइब कर देना काफी है क्या अब पनिश्मेंट के रूप में बस इतना आया है कि एक अपॉलिजी टेंडर करो आप पब्लिक अपॉलिजी दो और दूसरा यह की इस पॉर्स परसन इन जनरल शो पर आने बंद कर देंगे हैना क्यों के साथ गुन पिस रहे तो बताएए आप बताएए वोट शुड़ बी अबेटर वी ओफ इसकी जगा अगर इसकी जगा अच्छा इसका मतलब ओके इसका मतलब यह कि जो जो शुक्त खेलते हैं उसमों को पार्टिसिपेट करने से रोप लेंगे जो किया भी गया था था ना पांट्या के और इसकी इस में कितना कुछ-कुछ महीनों का बेंद लगा था न दो ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है यह प्रॉपर पीनल प्रोविजिन हो गया फिर यह यह अप्रोच हो गया आपका यह लो एंड हो गया रोड लो रोड दोनों हो गए ठीक है ओके अगे पी आर्टीम प्रोचने वाली बात है प्रोड प्रोड पॉब्लिक में चलो नहीं वह रिकॉर्डट होता है ना लाइव ठोड़ी हो रहा है कि उनकी वह बनती है कि यह गलत मैसेज देगा बटन उने पी आर के लिए बिल्कुल तो पी आर्टीम के साथ साथ जो रिस्पॉंसिबिलिटी यहां पर होगी वह टॉक्शो वालों की भी होगी जो टॉक्शो आखिर में तो उसी के पास है ना ब्रोड्कास्टिंग राइट तो उन लोगों ने पॉप्लियर्टी के चक्र में उसको वह कर दिया तो जो टॉक्शो वाले हैं जो होस्त है उसकी रिस्पॉंसिबिलिटी होनी जाहिए थी जो को स्नॉटिस टूश्य फॉर्मल अपॉलजी के वह तो बोल भी रहें कि फॉर्मल अपॉलजी पॉलजी दिलवा देंगे शो पर भी थोड़े दिन के लिए पैन लगा ओके जाहिए लाइब अफ ल्यदर इंडिस्ट्रीज इन अमेजर इंडिस्ट्रिय ताव एंडिया थे प्रवाइब employment to large number of people and are also prominent source of revenue for the state lately it has been observed that despite following the present emission control rules the collective ecological footprint of these industries remain quiet affecting the surrounding areas in an adverse manner ecological footprint okay despite following the present emission control rules okay okay the new technologies available for emission control are quite costly and the sector is a disincentive for the owners of the industry for adopting them in light of this information the government is contemplating the following options setting down the industries relocating making emission control rules stricter providing incentive to the industry for adopting new technology analyze the options in terms of their merits and demerits what course of action would you choose and why okay all right he can charge already you do not have to think about the options you have to think about their merits and demerits and what course of action would you take for a fast-growing developing country as india sustainable development versus economy growth is to be carried by the principle of sdg nine okay sdg use k dya sdg use sdg use k dya sdg use k dya sdg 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 और इंडिया का जो एक दिमेरिट क्लाइमें इंप्लाइमेंत क्लायमेंंट सुजडढته बिल्कुल शाही बात सब्सक्रपटोर को प no सब्सक्राइब कासा विड़ाव टिम्ट सुफ मेंड्यरां फ्ल्ल एक बशन कम ऊगब से कि अपिए क्या वाइदा करने को सबस्क्राइब करें कि वाइदा कि क्या नुख्सान होगा और ऐरिया पर फायदा नुक्सान होगा इंप्लिवन्ट जिला जाएगा तो आप अपने लिखे तक पता लोगों नहीं कुछ गुना किया है दर रवेन्यू लोज तो नहीं रवेन्यू लोस तो नहीं क्योंकि स्टेट गवर्मेंट को तुसका रवेडियू मिले गई रिलोकेशन पर यह तो नहीं आना चाहिए है यह आपर लोकल इंप्लियम्न ज़रूर बढ़ जाएगा यह अभी भी रहता है ओप्शन सी है आपका स्ट्रिक्टर एमिशन रूल्स इसका एक बढ़िया मेरिट है कि एक बैटर ऑप्शन ऑपर दोनों वालों से इस्ट विलरेस्ट एडवर्जिकल फूट्पेंट एंड से लावलिविट भी बच जाएगा तोनों चीज़ेंगी मैने टेकनोलोजीज लेकिया हो और अफेक्ट ओड़रोल जीड़ीप कॉंटिविशन फॉट्टर पीक है ऑप्शन दी इंसेंटिफ्टू ओनर्स तो इसका मेरिट के अट्रेस्ट एर रिसोर्स कुरंज एंट फंदिंगर्मेंस साही बाता है जो पर इश्वा रहा रहा था इंसेंटिव इंसेंटिव तो शिफ्ट टुबिन टेकनोलोजीज गलीन एंट इंसेंटिव माइट नौ पी सफिशन तो एरिस अ कंप्रीट रिखुर्मेंस इतमाइट टेक ताम तो शोर्जिल्स ओके तो चॉइस क्या रहे कि अखिया अखिर मैं ब्लेंट फ्र्ड और फॉर इंसेंटिव यह दोनों को मिला के हम लेके आएंगे अपना कोर्स अफचिन बेशल बी स्ट्रिंजें पॉलिशन नॉम सिंसे एक अलोजिकल फुट्पिंट इस एपॉर्ट इस इस प्रिख थे पहली बात तो ने बोल दी कि अस्टिंजें पॉलिशन नों साने चाहिए एड इंडिया's climate commitments and also risk millions of lives in the neighborhood okay keeping in mind the labor intensive economic growth contribution it is of utmost important to support the sunrise sector ensuring the livelihood security of workers right to यह कि वो शट्डाउन ना हो या फिर वो डिलोकेट ना हो यह भी जरूरी है स्कीम स्टेस के पिटल सब्सक्राइब करने के लिए जो पैसा हम दिलवा सकते हैं वो हमें दिलवाना चाहिए it would also beneficial to involve R&D institutions such as ISRO DRDO IISC to undertake research and business innovative interventions which are low cost thus reducing import dependence over the foreign green technology platforms like aim at innovation mission impress impact can be utilized to tap the innovative minds of young people lastly capacity building and skilling of workers would additionally boost the sector okay okay किसे को इसमें कुछ आउट सर इसमें कॉर्स ओफ एक्शन कॉन सा दिया है इनोंगे वोट कॉर्स ओफ एक्शन वोड़ी चूज और वाई इक यह बता है कि थर्ड और फॉर्थ को ब्लेंड करके देंगे और उसका रीजन बताया है वोट को सफेक्शन को सफेक्शन वोड़ी ब्लेंड फॉर्ड और फॉर्ट इन फॉर्थ इस एंड वाई तो वाई वाले में शायद यह दिया है कि वाई वाले का रीजन फॉलिंग डीजन इतना ही दिया है इसमें कि थीक है थर्ड और फॉर्थ को मिला के करेंगे मतलब स्टिक्ट एक्शन भी होंगे प्लस इंसेंटिव भी दिलाए जाएंगे कि यह यह इस पर थोड़ी सी थोड़ा सो लिखा सकता था कि ठीक है को सफेशन फर्दर क्या होने वाला है बड़ कि श्याद उतने स्पेस नियोंगा और रीजन सब्सक्राइब करने होंगे तो इसलिए नहीं यह किया है थीक है थोड़ी सी बात इस चीज़ पर कर जा सकती है हर स्टेकोलडर को सिंटर में रखके कोर्स अफशन दिया सकता था इसके अंदर और जैसे जो रीजन्स भी दिये गए हैं वो सारे की सारे रीजन्स में भी एंवार्मेंट को देखके ही देए गए हैं हुँ बताईये कुछ पॉइंट्स यह तो मतलब इसमें कोर्स अफशन में कैसे स्टेकोलडर को ले देके लिखेंगे तीस वते स्टेकोलडर्डर्स जैसे कि इसमें लाइवलिहूड लॉस्ट अगेरा दिया हुए तो किसी के लिग अगेरा दिया सकता है जो जनरल पॉब्ली के आसपास में कि अगर कंपनी फिर भी फॉलूशन कर रही है तो कुछ कम्यूनिटी पोटिसिंग टाइप की चीजिस में आड़ की जा सकती है ताकि एक और फीड़ बाक रहे या फिर चेक रहे इंड़स्ट्री के ऊपर ठीक है कि इस विल सुसाइटी को इंक्लूड किया जा सकता है सही है इसमें ऊन्हें कंपनी को भी मिलब इंड़स्टी इस को इंक्लूड निकैना थे इस ऐसे श्वल्डर वह भी तो आजेंगे इंडस्डी को भी तो अपने नुक्सान होगा ना उनको टेक्मिलोज्य अप्ग्रादिशन करना यह तो उनको पैसा जाधा चाहिए वह सब कहां साहेगा वह भी थे एक स्टेक्डोडर है यह जो वी इंक्लोदेड एर करेक्ट है नहीं इसलिए इंपार्टेंट होता है कि कोर्ष एक्षंट लेते टाइम हम डिख सकते हैं इस नहीं और इंडे सकते हैं नहीं आप टोडर से दे सकते हैं नहीं नहीं वह बहुत हो जाएगा तो इसी के साथ खतम करते हैं इस फाइल में दो बचिए अपने तरफ से पढ़िए और अनलाइज करिए कि उन्होंने क्या क्या चीजे यूज किया जो चीजे आपको दिख रही है इसमें कि ओके इस तिंग्स है फेच्ट मार्क्स आप उनको कर सकते हैं अपने आंसर में ओके यह जो फाइल है यह इन्होंने में से सिर्फ एक थेंक्स इन देर आंसर्स तो ठीक है इंड़ टू इंबाइब जो इन्होंने चीजे लिखें वार्टी कि अपने तरफ से बाते जो तो के सड़ीज बचेंए अरे यह क्या होगया कि अधान किया हुए है कि अधान किया हुए है ओके अरे चल्ट है है ओके तो ठीक है फिलाल के लिए इस रिकोर्डिंग को बंद करते हैं थैंक यह सो मच पर जॉइनिंग इन